नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Geeta ladies tailor में स्वागत है। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें, और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब लाइक किया उनका तहे दिल से शुक्रिया और धन्यवाद। अभी आपको ना बहुत दिनों से हम दिख रहे हैं, एक महीने के बाद हम आपको मिल रहे हैं दोस्तों, थोड़ा प्रॉब्लम था ना इसलिए। तो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है स्लीव्स की कटिंग कैसे की जाती है। तो स्लीव्स की कटिंग करते समय यहाँ पे फुगा आ जाता है, करली आती, फिटिंग बराबर आती नहीं है। तो यहाँ पर मैंने आपको दो प्रकार की कटिंग बताई, एक मेज़र टेप की कटिंग बताई और एक बिना मेज़र टेप की कटिंग बताई। जिन लोगों को मेज़र टेप नहीं समझ में आता तो वो इस प्रकार की भी कटिंग कर सकते हो, और जिन लोगों को इंच वगैरह समझ में आता तो वो वो प्रकार भी सर, यानी दो प्रकार की मैंने आपको कटिंग बताई। दोनों प्रकार बहुत ही सिंपल से है। उम्मीद करूँगी तरीका आपको शॉर्टकट तरीका बहुत ही पसंद आएगा। एक बार ये तरीके से आप कटिंग करोगे दोस्तों, ब्लाउज की फिटिंग हो या ड्रेस की फिटिंग हो, परफेक्ट यानी परफेक्ट ही आएगी। चलो फिर हम बातें कम करते हैं और वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने ब्लाउज़ लेना है, आप कौन से भी साइज का यहाँ पे ब्लाउज़ ले सकते हो। जब हम ब्लाउज़ की कटिंग करते तो बराबर होता नहीं, यानी कि स्लीव्स स्लीव्स में बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, यहाँ पे एकदम फुगा आ जाता है, फिटिंग बराबर आती नहीं, कभी टाइट हो जाता है तो, तो कभी लूज़ हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको एकदम शॉर्टकट तरीका बताने वाली हूँ, वो भी कटिंग का। आप इस मेथड को ड्रेस में भी यूज़ कर सकते हो, ब्लाउज़ में भी यूज़ कर सकते हो। यानी ड्रेस की जब कटिंग करनी हो स्लीव्स की, तो आप ये मेथड यूज़ करते हो। बहुत ही शॉर्टकट तरीका है, जो पहली बार भी कटिंग करेगा ना वो भी एकदम परफेक्ट करेगा। छोटी छोटी बातें दोस्तों टिप्स में बताती जाओगी तो आपने फॉलो करना है। आप इस तरीके से करोगे तो आपकी कटिंग एक सौ टक्का गारंटी के साथ बोलोगी एकदम परफेक्ट आएगी। तो यहाँ पर हमने ले लिया है ब्लाउज। यहाँ पे कौन सा भी साइज का आपने ब्लाउज लेना है, मैं आपको रिपीट करके बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने ये लिया तो आपको क्या है वही लेना, कौन सा भी, खाली आपको स्लीव्स की कटिंग करनी। यहाँ पे मेजर टेप वगैरह हम कुछ भी यूज़ करने वाले नहीं, कुछ भी नहीं, सिर्फ ब्लाउज लेना है। जो परफेक्ट फिटिंग आती है ना वही ब्लाउज हमें यहाँ पे लेना है। तो देख सकते हो अभी हम कटिंग कैसे की जाती है वो बता देते हैं। अब यहाँ पे पेपर ले लेते हैं और पेपर की बंद घड़ी हमारे पास रखनी और जो खुली वाली जो घड़ी होती है ना वो उस तरफ रखनी। देख सकते हो इस तरीके से आप यहाँ पे कौन से भी साइज़ का ब्लाउज़ की कटिंग यानी स्लीव्स की कटिंग कर सकते हो। खाली मेथड आपने ध्यान देना है। बंद वाली घड़ी हमारे पास और खुली वाली घड़ी उधर। तो यहाँ पे बिना मेजरमेंट से हम करेंगे। अभी ये वाला जो पार्ट है हमें इसे इस तरीके से रख लेना है, देख सकते हो इस तरीके से। ओके, एकदम आपको छोटी स्लीव चाहिए, बड़ी चाहिए और बड़ी चाहिए तो आपकी जितनी लेंथ होगी सिर्फ इसको यानी सिर्फ इसे बढ़ाना है, कम ना करना है। खाली जितनी स्लीव्स है ना वही हमें रखना है बस, इसमें कुछ करना नहीं है। अब यहाँ पे हमें इसको इस तरीके से ड्रॉ कर लेना है पेन से। अभी ये कितनी स्लीव्स है, इतनी है। ओके, तो यहाँ पे इसने मैंने कर लिया। अभी आपको लगे एकदम बराबर है, आपको छोटी जो तो आप कर सकते हो, पर यहाँ पे मुझे एक इंच बढ़ाना है क्योंकि सिलाई मार्जिन के लिए ना, इसलिए। तो यहाँ पे मैं स्केल ले लेती हूँ, स्केल के यहाँ पे एक इंच जितना हमें इसे बढ़ा लेना है फोल्ड के लिए। तो इसको इस तरीके से हमें पहले ड्रॉ करना है। जब हम ब्लाउज़ की कट सिलाई करेंगे ना स्लीव्स की, तो ये इसे फोल्ड होगी सिलाई के लिए। अभी इसे छोड़ के हमें जितना है उतना ही इसे रखते जाना है। देख सकते हो यहाँ इसको इसको ऐसे रखेंगे।
और ये हमारा ये इस तरीके से, और इसको यहाँ पे इस तरीके से, ओके। अभी यहाँ पे जो हमारा ये पार्ट दिख रहा है, पेपर को हमें सीधे तरह से रखना है, कैसा भी रखना नहीं, नहीं तो आप कैसा भी रखोगे ना, जहाँ पे ये सिलाई दिख रही वहाँ से हमें इसे अटैच करना है। देख सकते हो, इसे ऐसे ड्रॉ करना है और धीरे धीरे करके हमें इसे क्या करना है, अभी इसे स्लीव्स को हम उठा लेते हैं और यहाँ पे इस तरीके से कर लेते हैं। संभाल के करना है दोस्तों, एकदम संभाल के, यानी बराबर हमारी ये कटिंग आ ही जाती है, परफेक्ट। देख सकते हो, अभी आपको लगा सेप तो कुछ गड़बड़ लग रहा है, नहीं दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सेप भी बता देती हूँ। तो यहाँ पे इसे इस तरीके से इसे ड्रॉ कर लेते हैं और ये सिलाई मार्जिन के लिए दो इंच, दो इंच यहाँ पे सिलाई मार्जिन के लिए हमें करना है, ओके। अभी ये हो गया। अभी यहाँ पे इसे हमें ड्रॉ कर लेना है। यहाँ पे मैं चौक ले लेती हूँ क्योंकि आपको इसको जमता होगा तो इससे भी कर सकते हो, पर यहाँ पे मैं चौक से कर लेती हूँ। चौक से बहुत ही बढ़िया शेप आता है। चौक का शेप कैसा दिया जाता है वो भी बता देती हूँ आसान तरीके से। जो पहली बार भी कटिंग करेगा ना तो इस तरीके से आप करोगे तो आपका जो ब्लाउज एकदम स्लीव्स का शेप ना एक नंबर आएगा। तो इसीलिए आपको प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी और अच्छा शेप भी आएगा। तो यहाँ पे मैं चौक ले लेती हूँ। अभी यहाँ पे मैंने चौक ले लिया। अभी आपको लगा क्या गीता जी आप पेन से भी कर सकते हो, नहीं दोस्तों जब मैं क्लास में सीखने जाती थी ना पहले, अब तभी मुझे इससे ही सिखाया जाता है, इसलिए इसका हाथ मेरा बैठ गया है। तो यहाँ पे इसे चौक लेना है, आप देख सकते हो इसको मैंने इस तरीके से ले लिया है और यहाँ पे इसे हल्के हाथों से इसे हमें गोल करना है। चौक भी टूट गया कोई बात नहीं, इसे इस तरीके से हमें इसे गोल करना है। अब यहाँ पे देख सकते हो इसे मैंने अच्छी तरह से शेप दे दिया है। यहाँ पे एक इंच का हमें, यदि एक इंच बोलो तो इतना हमें यहाँ पे गैप होना चाहिए। यदि आप डायरेक्ट ऐसे करोगे ना तो यहाँ पे जब स्लीव्स हम ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पे चुनट आ जाती है, फिर चुनट आ जाती है तो स्लीव्स बराबर दिखती नहीं है। तो इस बात का ध्यान देना, इसको चौक ले लेना है और इसे हमें इस तरह के हल्के हल्के हाथों से इसे गोल में हमें यहाँ पे शेप देना है, तो स्लीव्स हमारे एकदम बढ़िया आती है। अब यहाँ पे बता देती हूँ, कटिंग करके बता देती हूँ, अभी जो कैरी का जो शेप कैसे दिया जाता है वो भी बता देते हैं। यहाँ पे मैं कैंची ले लेती हूँ, कैंची से इसे कट कर लेती हूँ। कितना आसान तरीका है, बिना मेजर टेप से हमने इसे कटिंग किया है दोस्तों, बिना मेजर टेप से, और एकदम बढ़िया सी स्लीव्स बैठ जाते। कभी मुझे कभी घाई गड़बड़ होती है, किसी का ब्लाउज सिलना होता है या मेरा खुद का सिलना होता है, तो मैं ये मेथड फटाफट यूज़ कर लेती हूँ, समय मेरा बच जाता है। देख सकते हो अभी यहाँ पे इसे मैंने कट कर लिया है। अभी यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ, बीच वाला सेंटर लेना है तो यहाँ पे इसे इसे कर लेना है इस तरीके से, देख सकते हो ये बीच वाला मैंने सेंटर कर लिया है, ओके। और अभी यहाँ पे मैं थोड़ा सा करके इस तरीके से डाउन करेंगे, है ना। नहीं समझ में आया तो आपको मैं बता देती हूँ, इसको इस तरीके से करना है। ये कैरी का शेप है, ये आगे वाला पार्ट और एक पीछे वाला पार्ट एकदम अच्छी तरह से बनकर तैयार हो जाता है। यहाँ से इसे कट करें, एकदम आसान तरीके से, है ना। ये कंपलसरी करना ही होता है, तभी स्लीव्स हमारी परफेक्ट आती है। यदि आप कैसे भी करोगे ना तो ये स्लीव्स परफेक्ट आएगी नहीं। देख सकते हो कितनी बढ़िया सी हमारी स्लीव्स कट हो चुकी है। अभी इस तरीके से भी आप छोटी कट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने एकदम शॉर्टकट तरीका बताया। यदि आपको छोटी स्लीव्स करनी तो इसे हमें इसे फोल्ड कर लेना है। देख सकते हो इस तरीके से। एक छोटी स्लीव्स की भी कटिंग करके बता देती हूँ एक नए तरीके से। अब एक आपको बिना मेजरमेंट का बता, अभी मेजरमेंट का बता देती हूँ एकदम प्रॉपर है ना, वो भी प्रॉपर है, ये भी प्रॉपर है। दोनों में से आपको कौन सा तरीका अच्छा लगा तो हमें बताना है। अभी यहाँ पे स्लीव्स है दस की, तो यहाँ पे मैं छोटी वाली स्लीव्स बताऊँगी, अभी बड़ी वाली स्लीव्स बताया नहीं, अभी ये पाँच की हम ले लेते हैं। आर्मोल हमें देख लेना है, आर्मोल यहाँ से यहाँ से देखना है, जहाँ पे सिलाई हमारी होती है इसको इस तरीके से हमें स्ट्रेट करना है। ऐसे करना नहीं, ऐसे करोगे तो हमारी स्लीव्स बराबर आएगी नहीं। तो यहाँ पे इसको मैंने स्ट्रेट में कर दिया साढ़े छः, ओके, और गोलाई हमारी होगी पाँच साढ़े पाँच वगैरह वगैरह, है ना। तो अभी ये हो गया। अभी यहाँ पे बंद वाली घड़ी हमारे पास रख लेती हूँ। पाँच स्लीव्स की लेंथ है तो छः हमने ले लेनी है इस तरीके से। तो यहाँ पे पहले मैं स्ट्रेट लाइन कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने पहले स्ट्रेट लाइन कर ली है। अभी यहाँ पे कितना है, छः, तो यहाँ पे भी हमें छः ही करना है। देखो एकदम बराबर आ चुका है। अभी यहाँ पे हमारी कितनी थी आर्मोल दोस्तों, साढ़े छः, साढ़े छः आर्मोल थी। यहाँ पे हमें बढ़ाना है ढाई, छः सात आठ और नौ, ओके। तो ये नौ है हो गया ये, तो यहाँ पे नौ हमें ले लेना है। तो यहाँ पे भी हमें इसे बॉक्स कर लेना है रेडी। कभी भी sleeves cutting करते समय हमें यहाँ पे बॉक्स कर लेना है। बॉक्स करने से क्या होता है, आसान तरीका हो जाता है हमारी sleeves cutting करने का। हमें समझ में भी आता है कि कहाँ पे क्या हो रहा है, नहीं तो गड़बड़ में कर लेते फिर बाद में ब्लाउज सिलने के बाद हमें समझ में आता है ये क्या प्रॉब्लम हो चुका है। अभी नीचे से हमें यहाँ पे, ऊपर से हमें यहाँ पे उतरना है ढाई, देख सकते हो ढाई, ऊपर से यहाँ पे ऊंचाई एरो दिया है तो यहाँ पे हमें ढाई उतरना है। और ड्रेस के लिए करें तो तीन उतरना है बस, कितने कौन सा भी ड्रेस हो तीन साढ़े तीन ही उतरना है, ज़्यादा ना उतरना है। अभी आगे की गोलाई हमारी सपोज छः, यानी कि गोलाई बारह है तो उसका मैंने आधा कर लिया छः, और ये डेढ़ इंच हमारी ये होगी मार्जिन, ओके। अभी यहाँ पे डेढ़ इंच मैंने मार्जिन कर ली है और यहाँ पे भी हमारी डेढ़ इंच होगी ये। अभी इसे एक इंच ये वाला मैंने आपको उसमें बताया ना, बिना मेजर टेप ने हमने किया तो एक इंच इसे बढ़ा देना, बराबर एक इंच का ये आ, आ ही जाता है उंगली का शेप। अब इसे इसे मैं इसको इस तरीके से लाइन दे देनी है। अब यहाँ पे मैं मेजर ये ले लेती हूँ और इसको यहाँ पे दे देती हूँ लाइन और इसको यहाँ पे ड्रॉ कर देती हूँ, ओके। अभी आप देख सकते हो कितना आसान सा शेप है। यहाँ पे मैंने पहले गिन लिया है, फिर ये निकाला, फिर लाइन दे दी, नीचे से ढाई उतरा बस, और ये नौ। अब यहाँ पे इसको इस तरीके से हमें करना है, शेप देना है। चौक ले लेती हूँ, हल्के हाथों से इसे हमें गोल करना है, देख सकते हो इस तरीके से। अभी मैं आपको कटिंग करके बता देती हूँ। ये छोटी वाली स्लीव मैंने आपको बताया दोस्तों, छोटी वाली स्लीव हल्के से गोल में करना है इसे।
अभी यहाँ पे गोल वाला शेप बता देती हूँ, इसको इस तरीके से लेना है, यहाँ से ही ये वाला शेप, कैरी का शेप हो चुका है। कितना आसान है स्लीव्स की कटिंग करना, देख सकते हो। बहुत ही सिंपल सा तरीका से टेक्निक मालूम होनी चाहिए। इसके लिए क्या होता है दोस्तों, प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करनी पड़ती है, तभी हमारी ब्लाउज़ की कटिंग अच्छी आती है। अभी आपको लगा बहुत दिनों से हमने महीना के बाद ब्लाउज़ वीडियो डाला है, आज से रोज़ कंटिन्यू वीडियो आने वाले हैं दोस्तों। थोड़ी प्रॉब्लम थी ना, इसलिए यहाँ पे मैं वीडियो डाल नहीं रही थी। तो ये हो गई हमारी स्लीव्स की प्रॉपर कटिंग। ये बिना मेजर टेप से मैंने बनाया है, शॉर्टकट तरीके से, और ये टेप से बनाया है। आपको मैं खुल के बता देती हूँ, देख सकते हो, वाव, देख सकते हो एकदम अच्छी तरह से हमने यहाँ पे कटिंग बताई है। लॉन्ग वाली स्लीव्स होती तो ये वाला पार्ट कम हो जाता है, छोटी वाली स्लीव्स होती तो ये वाला पार्ट ज़्यादा हो जाता है। आपको इन दोनों में से कौन सा तरीका अच्छा लगा तो मुझे भर भर के कमेंट करके बताना है। और चैनल पे नए होगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।